सब्सक्राम रादे रादे ये मेरे क्रिशना है ठाकुर जी अब अधिका सोने का टाइम हो चुका है तो गाइस मैं अपने काना को सुलाने के लिए लाई हूं और गाइस मैं अभी अपने काना जी को बस एक बास्केट मैंने सजा रखी है उसी में मैं अपने काना जी को सुलाती हूँ और मैंने अपने काना जी के लिए एक देखो उनके लिए सोने के लिए गद्दा बनाया है देखिए ये मैंने इसमें मच्छरदानी भी है और इसमें मैंने रूई मतलब कॉटन जो होती वो भर दी है मैंने और दो हैंकी एक साथ जोड़ कर बनाई है मैंने अपने काना के लिए तो देखो गाईज मैं इस बासकेट में सुलाती हूँ भी मेरे चोटे काना है तो अभी फिलाल तो मैं इसमें सुलाती हूँ अपने काना को अभी बैठे हैं क्योंकि हम सब लोग भी अभी जगे हुए हैं तो यह हमारे बीची बैठेंगे थोड़े दे और फिर मैंने अपने हबी से बोला हम बैड पर सोती हैं तो हमारे एक छोटू के लिए भी बैड होना चाहिए हमारे लड़ू के लिए भी तो देखो गाइस मैंने इनके लिए एक बैड बनवाया है मेरे हस्बेंड ने बनाया है देखो मतलब मैं जूट भी नहीं बोलूँगी कि न्यू लक्डी है मतलब जैसे हमारे घर काम चला था तो उस मैंसे बची हुई थी तो मैंने उन बिल्कुल सेम बैड वाला लुक है देखिए ये एक तरफ मतलब पैर है और एक तरफ शराना जिसे बोलते है सर की तरफ ऐसे करके है देखो गाइस कैसा लगा मेरे लड़ू गोपाल जी का बैट अगर किसी को अच्छा लगे तो प्लीज कमेंट में मुझे लिख कर बोले और मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें प्लीज और मेरे लड़ू गोपाल भी खुस होंगे है लड़ू मेरे लड़ू गोपा पर सोया करूंगा तो गाइस देखो जब हम सब लोग मतलब अपने बच्चों का ध्यान रखते हैं तो सबसे पहले तो हमारे लिए ठाकु जी है मैं ज्यादा पूजा तो नहीं करती लेकिन हाँ अपने लड़ो गोपाल का ध्यान रखती हूँ जितना मुझसे हो सकता है मैं उतनी ही पूजा करती हूँ और मैं अपने लड़ो गोपाल को डेली निलाती हूँ उनको भोग लगाती हूँ उनको डेली सुलाती हूँ बस इतना नहीं करपातियुमेन के लिए जितना मुझसे हो जाता है और ये देखे गाइज मेरी बेटी है ये पता नहीं कुछ बना रही है देखो गाइज मेरी बेटी ने गनपती जी का एक देखिए पिच्चर बनाई गनपती जी की मतलब उनका वाकार दे दिया है अच्छा बनाया है ये साकेंड क्लास में है गाइज और मतलब वैसे तो ये अच्छी है पढ़ने में देखे गाइज कैसे बना रही है देखे कलरिंग कर रही है ये ये देखिए और गाइज अब काफी टाइम हो चुका है मेरे कन्नू बैठे हुए है अभी अब देखिए मैंने गाइज अपने काना के लिए मैंने और ड्रेस बने इनके काना के लिए मैंने सोचा न्यू ड्रेस नमाँगी तो देखिए गाइज मैं अपने काना के लिए वो लेकर आई हूँ ओन लेकर आई हूँ गाइज इस देखो ये यल्लो कलर की है ये देखे गाइज और ये पिंक कलर है ये देखो रेड है और मैं अपने काना जी के लिए ड्रेस बनाऊंगी कुछ दो ड्रेस काना के लिए बनाऊंगी और एक अपनी लच्वी मा के लिए और अपनी दुर्गे मा के लिए शॉल बनाऊंगी और मैं अपने हाथ से बनाऊंगी क्रोशिया से और गाइज मैंने अपने कानों के लिए भी काफी ड्रेस अपने हाथ से बनाई है ये तो नहीं बनाई गाइज मैंने लेकिन हाथ जो बनाई है मैं उन्हें अगली वीडियो में दिखाऊंगी और ये जब मैं अपने काना के लिए न्यू ड्रेस बना लूँगी तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगी आपको दिखाऊंगी ओके गाइस तो मैं अपने काना के लिए लेके आई थी ये सब और अब काफी टाइम हो चुका है मेरे लड्डू को पाल को सोने का टाइम हो चुका है तो मैं नहीं सुला देती हूँ और आगे की वीडियो में हम मिलते हैं और कुछ अच्छा दिखाऊंगी अपने काना के लिए जो ड्रेस बनाऊंगी वो आप सब दोगों को दिखाऊंगी गाइस अच्छा गाइस बाइस बाइस बाइस